नमस्कार चर्चा में आपका स्वागत हैं मैं हूँ विकास सिंग्ग कल एक बार फिर किसान संगठनों और सरकार के बीच वारता होगी सरकार का कहना है कि किसानों का हित उसके लिए सर्वो परी है उनके लिए जो नया कानून लाया गया है उससे उनको बड़ा लाब मिलेगा हम आज चर्चा करेंगे नय किसान सुधार कानून से क्या कुछ फायदा मिलेगा किसानों को हमारी साथ चर्चा में मौझूद है प्रेम संकर मिस्रा जी वरिष्ट पत्रकार और अखंड परताफ साही जी वरिष्ट पत्रकार आप दोनों लोगों का चर्चा में स्वागत है आज हम लोग चर्चा कर रहे हैं जो क्रिसी कानून बनाए गया है नया उससे कैसे किसानों को फाइदा मिलेगा सबसे पहले अखंड जी हम आपी के पास आज़े हैं और जानने के ये कोशिस करते हैं सरकार लगातार ये कर रहे हैं किसी मंत्री ने आज भी अपनी बात को दोराया कल जब बैठा कुई थी तब भी किसानों से कहा कि उनको जहां आपतियां है वो अपनी आपतियां दे उनका निस्तारण होगा लेकिन जो बातने जो तत्थ उठाये जा रहे हैं कुछ संगठनों के ज़ारा वो सही नहीं है उनकी सरकार की नियत बिल्कुल साफ है सरकार का ये कहना कि जो संगठना हैं वो प्रावधान को बताएं या उसके बारे में जानकारी दें ये बात समझ में तो आती है लेकिन साथ में ये भी समझने की जरूरत है कि आकर विरोध की ये बात आज ही क्यों उठी इस बार ही क्यों उठी है अचानक से पिछले तीन महीने का गैप अगर देखा जा तो उस तीन महीने के गैप के बाद ये बात चुरू हो गई इस विरोध के पीछे निश्य तोर पर बहुत सारी ऐसी बाते हैं जिनको लेकर किसानों का ब्रहम दूर करना जरूरी है और कहीं न कहीं ये मामला कुछ सियासी भी है, सियासी सपोर्ट कहीं न कहीं से है और इस बात को लेके सरकार भी शायद इस बात को लेके इसलिए पूरी तरह से आजवस्थ फिलहाल दिख रही है कि उसे कोई नुकसान नहीं होना है, इस मामले का सियासी करण कर दिया जाएगा तमाम मामलों की तरह से, लेकिन इस बार जो मामला है, ये मामला दिल्ली तक पहुचने की बाद, ऐसे समय पे जब पिछली बार मौनसून सत्र था तब भी इस तरीके की बात पहुची थी, दिली बेरने की कोशिश को होई थी, जंतरमंतर तक पहुचने के लिए किसान तयार हो गए थे, बॉर्डर पर उन्हें रुका गया था, इस बार भी इस तितनिया है कि मंडी का जो मंडी को लेकर जो कानून बनाया गया है, मंडी में जो किसानों की जो फसल पहुच रही थी, उसको लेकर और नस्प को लेकर इन दोनों ही चीजों को लेकर एक जो भ्रम की स्थिती बनाएगे, जाहे वो सरकार की तरफ से बनाए गई गई हो, या किस तरीके से देखते हैं किस तरीके से देखते हैं जो नए क्रसी सुधार कानून है उनसे किसानों की आय में ब्रद्धी होगी उनको एक आजादी मिलेगी काशी में देव दुपावली के कारिकर में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने एक बड़ी महत्पून बात करें जिसका लब लुवाब ये था कि जो अफवाहों की खेती है उस पे पूरी जूट की फसल उगाई जा रहे है आप इस क्रसी कानून के पहलूं को गर आप देखि कि सरकार में रहते हुए एतिहास इभ बताया था उसके बाद मानसून सत्रस में ये कानून पास हुआ उसके दो तीन महीने बाद इसको लेकर पूरी राजनीती खड़ी होती है किसानों के सवाल सुने जाने चाहिए उनसे समबाद होने चाहिए और निश्ची तोर पे उसके करेंगे ये कहा जा रहा है कि सरकार ये लिखिद गारंटी देजे कि MSP से पर खरीद नहीं के जाएगी आज भी जो वेवस्था है यह जो क्रिसी कानून लागू हुए है उसके पहले की जो वेवस्था है उसमें में नियूंतम समर्थनमूल या MSP पे खरीद जो सरकारी खरी निश्ची तोर पे MSP पे होगी सरकार बार बार ये साफ कर रही है और बाजार को आप बादे नहीं कर सकते कि आप इससे कम मुल्य पे नहीं खरीज सकते यह ब्यूस्था ने अकल थी नहीं ब्यूस्था आज है तो यह बात जितनी सैध्धानतिक तोर पे प्रभावी लगती जो कर रहे हैं दिल्ली में जाके किसान इससे पहले जब एक बड़ी समस्याइं होती थी किसानों के लिए यूरिया को लेकर और किसान जब आत्मातिया कर रहा था बुन्डेल खंड का तब ऐसे लोग कहीं नजर नहीं आते थे आपको क्या लगता है बदलाओ तो पिछले यह जरूर है कि किसानों को उनकी उपच का च्छा दाम मिल रहा है मैसपी पे खरीद भी हो रही है इससे पहरे प्रधान मंतरी ने इस बात के भी जिक्र किया वाराणसी में कि अगर किसानों के लिए किसान सम्मान निधी दी जा रही थी उसको लेके भरम पहलाया गया ने कहा था भरोसा दिलायत है जैसा कि आपने कहा कि पवित्रता की गंगा जल की पवित्रता जैसी बात की हम किसानों को लेके जो हमारी जो मैंशा है वो बिलकुल साफ है मैंशा की बात तो समझ में आती है लेकिन अगर बात यहां पर हम करेंगे कि मंडी तक पहुचाने की पहले बात होती है, 2014 का आंकड़ा उसके पहले का आंकड़ा भी उन्होंने दिया, कुछ 600 कुछ हजार करोड तक की, माफ के जाएगा, 600 कुछ का, 650 करोड रुपे की डाले करीदी गई थी 2014 से पहले, और 50,000 करोड की डाले अधियान चाहिए, इसकोमन को मंडियों पर आजादी लेगी अब एक किसान रहता है, जैसे इंडिविजेलिया के खी सिरी व्यक्तिकी किसान से आशरित नहीं रहना पड़ेगा अब इसको मन्डियों के अब जाके यहां उत्तरपधेश का किसान केरलमें अपनी वॉक्तल बेच सकता है चिन्देव में में बेच सकता है तो उससे उसकी आये में किस तरीके से ब्रद्धी आप देखते हैं? इस पूरी प्रक्रिया में पूरे देश का बाजार खोला जा रहा है। क्योंकि पंजाब में जो मंडी सिस्टम है बहुत ही मजबूत है। मंडी सिस्टम होने का मतलब आढ़तियों और विचोलियों की भूमिका भी बहुत बड़ी है। सरकार आठ फीजदी मंडी टैक्स लेती है। उसकी आहिका पंजाब में एक बहुत बड़ा हिस्सा है। उत्तर प्रदेश में एक फीजदी मंडी टैक्स कर दिया गया। मुतलब की नव के बराबर मंडी टैक्स में आप किसान अपनी फसल बेच सके आपको याद होगा है कौरोणा काल में किसानों को मंडी एक कुझानों को नव का आने में दिक्कत हो रही थी। तो पचास फसलों को, फ़लोन को, सबजीयों को मंडी से मुतकर दिया گयाtoi, किसान बेचे। तो इस पूरी प्रक्रिया में एक बड़ा अंतर होने वाला यह है, दूसरी बात है है कि जब बड़े प्लेयर आएंगे, मार्केट में आएंगे, जो बल्क में खरिदारी करेंगे, अगर एक किसान मंडी से लेकर आ रहा है, अपनी फसल को मंडी तक लेकर आ रहा है, ढुलाई करते हैं, जब भी तकनीक की बात करते हैं तो हमें बहुत बार लोग कहते हैं, इस देश की आज़ भी जो दो तीहाई आबादी से जुड़ा हुआ है, और उंके बाल बच्चे उनके पढ़ें लिखे लोग देश-डुनिया को चला रहा है, तो इसलिए तकनीक को लेकर इतन व्यवायद है ये लाल फीता साही का शीका अगंड कांट्रेक्ट फार्मिंग की व्यॉस्था करने की बात कहीं है तो अब किसानो को हसल अगर उसकी खराब हो जाती है तो फसका नुक्सान नहीं उठाना पड़ेगा उनक्रें में जाएगा इस बात को लेकर भी दोश-परशा जाएधा महत्पूर्ण हो जाता है जैसा कि पंजाब का जिक्रेणों ने कि आठ परसेट वहां पे आठाटीयों का चार्ज है या मंडी शुल्क है यहां पर मंडी शुल्क एक पृत्षत कर दिया गया है ऐसी इस्थितिया अगर बंती है तो आठाटीयों के विरोध की बात न की आठाना आ जाएगे उसमें अमानी आडानी जैसी बात भी आप लगा जाये जािए वी आजिए इस तरीके की अक्रुब्हा भी उडाए जा घर्न्रीख स्रेजिति ए गति ए किसान का यमान अर ट्राना आ जाये का नो जिले वीन आड़ती जिनकों हम कहते हैं, इनकी किरदार को हम नकार रहे हैं, बलकि इनके लिए संबल भी बनते जा रहे हैं, इसी किसान आंदोलन के जरीए, तो ये भी हमें ध्यान में रखना होगा कि हम जो शोशित हो रहे हैं किसान के तौर पर अगर बात करते हैं, तो जितने भी किसा अरे कहने कहने शोशित हो रहे हैं, तो इनकी अपनी मोनोपॉली जो चल रही है, आलती कई बार ये होता है कि किसानों से कमदाब पर फसलने ले ले लेते हैं और पूरी के पूरी मार्केट अपने मताबिक चलाते हैं, एक सर्टेन अमाउंट पर भी अगर MSP की भी बात कर लग हैं यही दलील है और जर्कार ने इस बात को नीती में दर्ज भी किया है कि अब आप चाहें तो मंडी में आके बेचे या उससे मंडी से उपर कीमत का जिक्र किया जो बहुत ही अच्छी कीमत किसानों को लिए बिदेश में भीका, तो ऐसे धेर सारे उधारने अपने उत्तर का मतलिब का होता है संविधा का सिधा सिधा मामला है कि दो पख्यों के बीच समझाओता है और यह थोड़े किया सकता है अगर किसान करना चाहे तब ही तो करेगा दूसरी एक महत्तोर भी समझे समझे आप के साथ सबसे बड़ा संकट क्या है कि पहले आपको बाजार तलासना पड़ रहा है इस संविधा खेती से सबसे बड़ा फायदा यह है कि आपने फर्म को जोड़ा बाजार आपके द्वार है और उसके बाद आप फसल उत्पात कर रहे हैं और आपको सीधे खरीद के ले आपको बेहतर तकनी देगा तो बाजार में अपनी उसका उपियोग करना है और इस पूरे प्रक्रिया में जो सबसे बड़ी बात यह है कि किसी भी चाहे फसल का नुकसान हो या किसी मौसम के कारण फसल मारी जाती हो यह नुकसान उस बयापारी को जहलना है किसां को नहीं और जो सम्विदा की सर्ते उसमें बहुत साफ है जो एक जमीन को लेके जमीन रपने को लेके वातावरन तयार किया जादा सम्विदा की सर्तों में बहुत साफ है कि किसी भी कीमत पे चाहे नुकसान हो जाए सम्विदा के किसी भी सर्त का उलंगन हो रहा है किसान की जमीन न करते हैं इनकी स्टितियों में बदलाओ के आया है तो इन बदलाओ के और बढ़ रहा है यह जो संकाये हैं जो समाधान है उन पर निश्चित तोर बात होनी चाहिए और बात जब किसान और सरकार आपस में करेगी उम्मीद है कि उसका समाधान अगंड किसान कानूनों में जाये तो मोटे तोर पर जो समझ में आता है वो कहीं न कहीं मामला राजनीतिक होता है राजनीतिक अब वह इस वज़에 से भी देखा जा सकता है कि डिली के करीब में जो दो तीन राज है वह पर किसान संक्ठत जाद मजबूत हैं वह बड़े बडे किसान हैं चाहे वो हर्या के जर्इभ ही अपनी बात बढ़ाते हैं तो केंद्र सरकार पे हम एक दिबाव बना लेंगे तो ये दिबाव बनाने की एक सियासत भी हो सकती है हाला कि इस बात को कहके हम किसानों के आंदोलन को क्रिशी सुधार कानूनों में तो इतिहासिक चीजें आपको क्या लगती है कि क्या कुछ बदलाओ अब आगया है लंबे अर्थ के मारे बदलाओ की बात अगर करेंगे तो सबसे बड़ा बदलाओ तो यही है कि बाजार आपके दौर तक आ रहा है अपके दर्वासे तक बाज बदलाओ है ऐसा बदलाओ है जिसमें किस्तान कम से कम इस बात को लेके एक कांट्रेक्ट के जरीए इस बात को लेके मुतमईन हो सकता है कि हाँ उसकी जमीन तू बिलकुल उसके पास रहेगी लेकिन एक सर्टेन अमाउंट चाहे घाटे की इस्तिती हो चाहे मौसम कैसा भी ह चाहे वो जो भी हालात बने नुकसान हो तो वो नुकसान उसे नहीं उठाना है बलकि वो फाइदे में रहना है तो एक बड़ा फाइदा तो यही है दूसरी चीज़ MSP के साथ साथ बाजार खुला होना एक बड़ा बदलाओ है और इसको स्विकार करना चाहिए और हमें लगत नुकसान साथ समाप्ट होगी इस भी यही जो साथ कहतेओ निया युग आयगा क्रिसी चाहिए उसमें किस तरीय के बदलाओ आप देखते हैं लगति विसमें दूसरा जो एक फूर्ट प्रोसेसिंग का बड़ा सेक्टर है जिसमें हम आपके और जो मौसमी फसल है या जिनकी आई बहुत कम होती है आपके सब्जियां है फल है इनकी जो खेती है अभी क्या है कि भंडारन की हम तमाम दाओं के बाद हमारी भंडारन की छमता अभी भी सिम हम तो मैं क्यादार के मैं में अगपवे नशी यूज में निवेश प्रुका में कंष्वेश मोड़ार है थार प्रग्मा görणी चेवार के सब्ड़ सेफय। मैं होग अगज craftsman बड़ा है इस पूरी प्रक्र्क्रिया में जिसतरह से निवेश अधियों है इनका रुख जो एक तो एक पूरा इन्फा स्ट्रक्चर व्रिक्षत करें। इससे क्या होगा कि जो भंडारण की छुमता है वो निश्चे तौर पे बहतर होगी। अब इसी में जब अगर बाजार खरीद रहा है अगर ग्रामिड शेत्रों तक बड़े ब्यापारी या बड़े उद्द्यों पहुच रहे हैं खरीदारी करने के लिए तो यह जो संविदा खेती कर रहे हैं तो निश्चे तोर पे वो अपने उन फसलों के लिए उन उत्पाद के लिए अपने उत्पाद के लिए अपने उत्पाद कर सकता है जिसकी बाहर उसको अच्छा मूली मिल सकते हैं तो च्वाइस किसान के पास आएगी इससे बिलकुल च्वाइस आएगी और दूसरी चीज़ जो प्तान मंतरी अकसर कहते हैं कि लोकल को वोकल बनाना है तो ये ग्लोबल बनने की बात होती है किसान जैसा कि उन्होंने अपने वारांसी वाले दोरे में अभी जो कहा भी कि लोकल को वोकल बनाने का हम प्रयास करें और किसानों को जो फायदा होने जा रहा है इसका उन्ह शेहरी आम थे उसका जिक्र किया उन्होंने लंगना आम का जिक्र किया उन्होंने उन्होंने जिक्र किया वहां के सब्जियों का कि लंदन तक पहुंच रही हैं सब्जियां तमाम विदेशों में उसको पहुंचाई जा रही है तो इस तरीके से जो बाजार हैं उन बाजारों और पहले की तुलना में उस दिन की भाषण के वी बात अगर कर ले ये जिक्राद ये अच्छा मंत्री बोल रहे थे तो उन्होंने यूरिया की भी बात कही थी कि तहले कि तुलना की 2014 के पहले के हालात में और पिछले पांच सालों में जो बदलाव आया है उस दौर का भी जिक्र किया उन्होंने उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया कि हम किसानों तक खाद आसानी से कोरोना के संकटकाल में भी हमने बाजार खोले हमने दुकाने खोली उन तक पहुचाया कोचिछ की इस वायर टेस्टिंग भी हुआ यह तो इसमें कहीं नीदिया तो कारगर ने इधर पिछले एक समय में बड़े बेहतर काम किये किसानों के लिए जो उनके लिए मिलक पथर इस बात को दोहरा चुके हैं कई बार की MSP पर कोई सवाल उठना ही नहीं है इस ते तो ऐसे में नियत में जो सरकार की सवाल हो रहा है ऐसा लोग जो आरूप प्रत्या रूप लगा रहे हैं सरकार की तरफ से भी यह बोला गया है कि आंदोलन के पीछे कारण और भी हो सकते हैं अ powin देखिए दो चीजे हैं एक तुर यह है योजनाएं हैं नीतियां और दूसरा है क्रियानवध ये एक भारत के लोकतांतरिक व्युस्ता सरकारी करन में एक सबसे बड़ा संकट यह रहा है कि जो योजनाय बंती है और जो क्रियानवन होता है दोनों के बीच में इतना गैप होता है कि आशंका पैदा करना बड़ा आसान हो जाता है प्रदान मंत्री ने भी इसकी और जिक्र प्रदान मंत्री ने उसके तमाम उधारन के लिए वही बात कर रहा हूं कि होता क्या है कि अनुभाव अच्छा नहीं है तो इसलिए और MSP हुआ यह ऐसा है किसानों के लिए फसल से जुड़ा हुआ क्योंकि उसकी आमदनी का आज भी हमारी जो क्रिशी है उसमें बहुत हद तक परंपरागत उत्पादों पर ही फोकस है तो उनके लिए जो गेहूं धान या जो दलहन या तिलहन की जो उनकी प्रमुक फसले हैं अभी भी उनकी आयका हिस्सा एक बड़ा हिस्सा उसी को बेचना है तो इसलिए उस वह आसानी से ट्रच किया जा सकता है और इसको लेकर आराम से जायर कर दी जाते हैं और चीजें जिस उत्पादन की हम आगर बात कर रहे थे एक लंबा समय था जो बीत गया है अगर बीते अभी बात कर रहे हैं अभी कोरोना काल में हुए पलायन की बात कर रहे हैं सेवा चेतर सिमित हैं इंडिस्ट्री सिमित रही है ऐसे में आपके पास कृषी और कृषी आधारी उद्योग ही सबसे बड़ा कारण विर्शी और 30 सेगंड हमने बात कितम करता हूं और जब आप क कर रिस्सी उध wichtige करते हिंग तो आप जा तो किसान का भाला नहीं करते हो उप क मृष्त करना हो और अगर उहीं करना होगा तो इसके लिए लिए भाज़ार चाये ऑर इसके लिए नए भी rol अर इन वह को विह संधंभार और यहीं सब संसाधन उसको प्लंट अप कर नहीं करना है बिल्कूल पर भी नकेल कुछ इस अब हमारे से भाग लिया है, इसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत आभार, तो इसे उम्मीद के साथ कि आने वाले दिनों में जो भी नीतियां बनेंगी, जो भी कानून बनेंगे, जो भी सुधार होंगे, उसे किसानों का हिट होता रह आज के कारकर में वस इतना ही, नमस्कार. एए마 भुझो एएास, एब वसाना ही, एए मत that ऊजुझो यहाए FRE nah जो हुझे झाल के चार रसकता है, झाल के बहुझा।